आप सभी को जोहार endeavour 4u आप देख रहे हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब जरूर करेंगे अपडेट पाने के लिए। उच्च न्यायालय ने श्री Kumar Sanyam द्वारा दाखिल रिट में मुख्य परीक्षा पर रोक से इनकार किया। अभी भी ताज़ा खबर। और देखिए इस वीडियो में और क्या हुआ और उनके पास अब कौन सा ऑप्शन बचा हुआ है। देखिए सबसे पहले हम जानते हैं कि आज सुनवाई के लिए फिक्स हुआ था उनका केस। सातवीं से जेपी दसवीं jpsc PT परीक्षा के खिलाफ आरक्षण नियमों का पालन करने करते हुए पीटी का रिजल्ट प्रकाशित करने पे इनके द्वारा रिट किया गया था कि आरक्षण का नियम क्यों पालन किया गया पीटी एग्जाम में, ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो इन्होंने हवाला दिया, पहला आधार दिया Jharkhand combined civil services examination rules. ये रूल है सत्रह एक और सत्रह दो, जिसका चर्चा हम लोग पहले ऑलरेडी कर चुके हैं कि इसमें पीटी परीक्षा में आरक्षण का लाभ देने का प्रावधान नहीं है, रिक्ति का पंद्रह गुना रिजल्ट देने का प्रावधान है। और उन्होंने मेन जो सबसे ज्यादा जोर दिया था वो था लक्ष्मण टोप्पो और गुलाम सादिक के मामला। जैसे लक्ष्मण टोप्पो में लक्ष्मण टोप्पो को फेल कर दिया गया था पांचवीं जेपीएससी में, उन्होंने बोला था कि हमें आरक्षण का लाभ दिया जाना चाहिए। सरकार बोला कि ऐसा कोई रूल नहीं है, नीति बना ही नहीं। और गुलाम सादिक का मामला है, जानते हैं सब इंस्पेक्टर का बहाली हुआ तो उसमें भी सरकार ने यही अपना जवाब दिया था कि आरक्षण देने का कोई नीति नहीं है पीटी में। उसके बाद इनकी ओर से पंद्रह एक दो हजार बाईस, पंद्रह जनवरी को एक आई पिटीशन दायर करके मुख्य परीक्षा पर रोक लगाने की प्रार्थना की गई कि जो मुख्य परीक्षा अट्ठाईस से तीस के बीच में शेड्यूल्ड है उसको रोक दिया जाए। अब आगे क्या हुआ कि जेपीएससी ने इस रिट में अभी तक जवाबी हलफनामा दायर नहीं किया था। आज न्यायालय में क्या हुआ, आज हाई कोर्ट में सुनवाई हेतु डेट तय था और सुनवाई हुई। याचिकाकर्ता ने रोक लगाने का प्रार्थना किया था। देखिए इसमें जेपीएससी के जो, जो पिटिशनर के एडवोकेट Kumar Sanyam की तरफ से उपस्थित हुए थे, उन्होंने जोरदार तर्क दिया था। बोला था कि प्रारंभिक परीक्षा में कानूनी रूप से आरक्षण नहीं दिया जा सकता है और बिना नियम पालन के रिजल्ट प्रकाशित किया, इसलिए इसे रद्द करके फ्रेश मेरिट लिस्ट जारी किया जाना चाहिए था। विद्वान अधिवक्ता ने आगे तर्क दिया कि उम्मीदवारों के करियर बचाने का अत्यंत जरूरी मामला है, इसलिए परीक्षा को अट्ठाईस जनवरी से निर्धारित है, इसे रोक दिया जाए, इस पे स्टे दिया जाए। देखिए आपको जेपीएससी की तरफ से बोला गया कि ये चूंकि रूल सत्रह में लिखा हुआ है, ऐसा कोई नियम नहीं है, कोई आरक्षण का रूल नहीं पालन किया गया। कोर्ट ने बताया, देखिए कोर्ट का जो मेन फाइंडिंग है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। पक्षकारों को वकील को सुनने और मामले के तथ्यों और परिस्थितियों पर विचार करने न्यायालय याचिकाकर्ताओं के विद्वान वकील द्वारा दिए गए तर्कों से संतुष्ट नहीं। सीधा कोर्ट बोल दिया कि हम आपके तर्क से संतुष्ट नहीं है क्योंकि यह प्रिजम्पशन अनुमान पर आधारित है। और नतीजतन क्या हुआ कि अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस से होने वाली परीक्षा पर रोक की प्रार्थना को अस्वीकृत, मतलब कोर्ट ने बोला कि हम आपके प्रेयर को रिजेक्ट करते हैं, जेपीएससी के परीक्षा जो मुख्य परीक्षा होने वाला है उसमें हम स्टे नहीं देंगे। उसके बाद अंत में फिर जेपीएससी और राज्य को बोला कि आप जवाबी हलफनामा दायर कीजिए छह सप्ताह के अंदर। अब आगे क्या है, अगर पिटिशनर आगे अपील भी करना चाहे Kumar Sanyam या और कोई भी, तब तक क्या होगा, मुख्य परीक्षा समाप्त हो जाएगा और हो सकता है इस ट्रेन में अंतिम परिणाम भी आ जाए। अब ऐसा लगता है कि करीब करीब चैप्टर क्लोज होने की तरफ बढ़ रहा है। endeavour 4u आप देख रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो you may like, share and subscribe it. Thanks for being with us.